हलो बच्चो आज हम पढ़ने जा रहे हैं Laws of Motion Physics का एक important chapter है जिससे J.Main के अंदर बहुत बाल बहुत अच्छे-च्छे question पूछे जाते हैं और ऐसा ही नहीं ये chapter एक ऐसा chapter है जो कि पुरे physics की हम foundation बोल सकते हैं और J.Main में भी इसको related, mechanics related ये laws of motion को include करके और किसी दूसरे chapter में भी इसका use करके बहुत अच्छे-च्छे questions बनाए जाते हैं तो हम सबसे पहले देखते हैं अपनी इस वीडियो में आज की इस वीडियो में के laws of motion के concept क्या-क्या है और हम पढ़ेंगे laws of motion के concept through previous year questions की ये concept कैसे-कैसे इसमें लगाए जाते हैं questions को करने के लिए ठीक है बच्चों? चलो हम सबसे पहले previous year में 2019 के questions लेते हैं और देखते हैं इनमे laws of motion के concept कैसे-कैसे लगाए गए हैं ठीक है न? तो अभी हम आ जाते हैं इसमें पहला question हमारे पास है क्या बोल रहा है? a mass of 10 kg suspended vertically ठीक है? by a rope from the roof तो जैसे-जैसे question सबसे पहले बच्चों में क्या करना है? जो भी question बोलता जा रहा है physics के अंदर सबसे पहले हमें उसका बनाना है diagram ठीक है? तो diagram हम बना लेते हैं क्या बोल रहा है यहाँ पे? question के अंदर यह बोल रहा है कि एक mass है 10 kg का जिसको ceiling से hang किया गया है यह हम देख लेते हैं यहाँ पे इस mass को ऐसे क्या कर दिया गया? hang कर दिया गया कितना है? 10 kg है अब इसमें क्या लग रहा होगा? सबसे पहले यहाँ पे देख लेते हैं कि इस mass के उपर weight लग रहा होगा इसका कितना? 10 g ठीक? तो यह 10 g का weight लगेगा नीचे की और और उपर क्या लगेगी बच्चो? tension लगेगा tension का force लगता है यहाँ पे T ठीक? फिर क्या बोलता है? फिर देखते हैं आगे तो इस तरीके से हमारा पास यह क्या रहता है? यह block इस समय इस condition में यह दो forces से क्या है? equilibrium में है equilibrium का बच्चो मतलब क्या होता है? equilibrium का मतलब यह होता है कि वो condition किसी भी object की या किसी भी system की जिसमें object या system के उपर कोई भी force ना लग रहा हो net force जीदो हो ठीक है न? तो यहाँ पे हमारा पास net force अभी क्या है? जीदो है तो अब यह क्या बोल ला है? कि when a horizontal force is applied on the rope at the same some point the rope deviated at an angle of 45 degree at the roof point तो यह बोल रहा है यहाँ पे कोई हमने क्या किया? कोई एक force लगा दिया horizontal force है suppose कर लेते हैं यह horizontal force कितना है? F है तो अब अगर हम किसी भी body के उपर force लगाएंगे खीचेंगे अगर हम ऐसे खीच रहे हैं तो क्या हो जाएगा? यह rope है तो rope क्या हो जाएगा? rope deviate हो जाएगी थोड़े सी slant हो जाएगी ठीक है? तिर्चा हो जाएगी ठीक? तो अब देखते हैं यह यहाँ पे इसका जो next free body diagram बनता है यह force लगाने पे वो देखते हैं कैसा बनता है? यह हमारे पास आजाता है यह कुछ ऐसे बन जाएगा ठीक? यहाँ से यह आ गया और यहाँ पे हमारे पास आ जाता है क्या? block आ जाता है ठीक? और यह हमारे पास इस तरीके से यह क्या हो जाएगा? यह force लगा था F ठीक है बच्चो? यह force लगा था यहाँ पे again हमारे पास क्या आ जाएगा? यहाँ पे again हमारे पास आ जाता है यह आ जाएगा क्या? mg आ जाएगा ठीक है? तो यहाँ पे हमारे पास आ जाएगा mg तो और यह हमारे पास क्या हो जाएगा? यह एक tension का force हो जाएगा ठीक? यह string थी हमारे पास string क्या थी, string हमारी ये थी ये, ये हमारा पास ऐसे अब ये string है, ये string है ठीक, तो यहाँ इस string में क्या हो जाएगा, tension का force हो जाएगा ठीक है न, इधर हमारा पास कौन सा force लगा है, f लगा है, ठीक, वो horizontal force जिसने क्या किया है, इसको और ये angle क्या, according to the question ये angle हमारा पास कितना है 45 degree का angle है ठीक है न, तो अब इसने पूछा है क्या, ये यहाँ पे force कितना लगेगा, इस direction में, इस direction में force हमारा पास लगता है, इसके weight के equal, that is 10 G, ठीक सब्सक्राइब बात आ गई तो यहाँ पे, ये हम forces लग रहे हैं, ठीक है न, तो तीन forces में, अभी हमें निकालना है, if the suspended mass is at equilibrium, the magnitude of the force applied is take G is equal to 10 हमें निकालना है, F की value ठीक, तो देखते हैं, F की value कैसे निकालेंगे, अब equilibrium के लिए, बच्चों, यहाँ पे क्या होना चाहिए मैंने बताया था कि equilibrium में body के open net force जो होता है, वो क्या होता है, जीरो होता है ठीक है न, तो net force जीरो होने के लिए horizontal and vertical direction में, जितने भी forces हैं, उनका sum 0 होना चाहिए, तो हम क्या कर लेते हैं, सारे forces को अपने horizontal and vertical direction में resolve कर लेते हैं तो resolve करेंगे, यहां पर क्या आजाएगा यह हमाया पास आजाता है इसको हम resolve करेंगे तो यह हमाया पास आजाएगा tension को, तो यह आजाएगा T, यहां पर, यह आजाएगा क्या, यह angle 45 तो यह angle भी 45, यह हमाया पास आजाता है T cos 45 और ये वाला क्या आ जाएगा force ये वाला force आ जाएगा T sin 45 आ जाएगा ठीक है बच्चो तो यहां से अब हमें निकालना है क्या vertical direction के सारे forces का sum क्या हो जाएगा 0 हो जाएगा तो sum क्या जाएगा हमाया पास vertical direction में अगर करेंगे तो क्या जाएगा T cos 45 degree minus 10 G is equal to क्या हो जाएगा ये 0 हो जाएगा ठीक माइनस क्यों लगाया माइनस इसलिए लगाया क्योंकि force opposite direction में था वो उपर आला force अपर की direction में था हमें पता है कि vector ये force क्या एक vector quantity है तो vector sum में हम सारी के सारी physical quantities का same direction में रखके ही add या subtract करते हैं ठीक है तो ये opposite direction में था इसलिए हम add हमें करना है तो opposite direction में हमने कर लिया तो क्या आगया T cos 45 minus 10 G is equal to 0 ठीक तो यहां से question हमाई पास कितनी आ गई 100 root 2 newton अच्छा यहां से इस question में tension नहीं पूछा था लेकिन अगर tension पूछा जाता तो वो भी हम यहां से निकाल सकते थे ठीक है ना तो अब tension निकाल ली अब हमें क्या निकालना है अब हमें निकालना है यह F तो यहां से अब horizontal direction में फोर्स बैलेंस करते हैं तो मैं यहां पर लिख लेता हूँ कि balancing force in horizontal direction तो horizontal direction में अगर हम force balance करेंगे तो क्या जाएगा F minus T sine 45 degree is equal to 0 तो F is equal to हमाया पास क्या आ जाता है F is equal to हुआ जाता है T sine 45 degree तो यह हमाया पास आ जाता है T की value हमने निकाल लखी है क्या है 100 root 2 है और sine 45 degree की value again 1 upon root 2 root 2 cancel out हो जाएगा हमाया पास क्या 100 newton आ जाएगा ठीक तो यह हमने निकाल लिया force तो यह हम देखते है option कौन सा सही है यह option हमाया पास C आ जाता है ठीक है तो इसमें option C is correct ठीक है बच्चो तो आपने देखा है इसमें मैंने कैसे laws of motion को apply किया है ठीक है equilibrium case के लिए ठीक तो याद दखो कि equilibrium का अगर case है ठीक है तो इसमें क्या हो जाएगा हमाया सारे जो forces हैं किस direction में तीनों direction में अगर हम बात कर रहे हैं अपस थी coordinate system अगर है ठीक है तो सबका sum sigma fx is equal to 0 sigma fy is equal to 0 and sigma fz is equal to 0 ठीक तो हर एक direction में forces का vector sum क्या हो जाएगा 0 हो जाएगा ठीक है बच्चो तो ये ध्यान दखना है ये equilibrium का एक बहुत अच्छा question था ठीक है न अब हम देखते है next question ओके हमाँ पास तो next question ये है कि बोला है अब particle of mass m is moving in a straight line with momentum p ठीक है तो यहाँ भी बोला starting at time t is equal to 0 and force f is equal to kt acts in the same direction ठीक जो force बोला है kt तो सबसे पहले हम यहाँ पर क्या करते हैं मैंने बताया था जो भी question बोलता जाया है उसे पहले क्या करो draw करते चले जो ठीक है न अगर diagram आपका सही सही बन जाता है तो ये लगा लीजिए कि 50% question आपका तो वहीं पी हो गया ठीक है न सबसे पहले हमें क्या बनाना है FBD बनाना है free body diagram बनाना है free body diagram में क्या हम सारे के सारे body बनाते हैं उसके उपर जितने भी forces लग रहे हैं सारे के सारे forces को हम show करते हैं ठीक है न तो हम यहाँ पे सबसे पहले diagram बनाते हैं इस question का ठीक है तो diagram में हमाया पास क्या था यह हमाया पास कोई एक body थी suppose करते हैं यह कोई body थी जो की move कर रही थी इधर की और ठीक है न और इसका momentum कितना था momentum इसका P था और इसका mass कितना था mass M था ठीक है न समझ मैं अभी बात अब बोल ला है कि starting at time t is equal to 0 at t is equal to 0 जो मैं आपास लगा क्या है force लग गया है इसके ओपर kt ठीक है बच्चों फिर acts in the same direction यह force भी क्या है force भी इसी direction में ही लग रहा है same direction में लग रहा है ठीक है न तो अब बोल ला है कि during the time interval t कहां से लगा है time t is equal to 0 to यह हमाँ पास आया force यह लगा और कब तक के लगा time t is equal to capital T तक का लगा ठीक है तो यह इसके लगने के बाद में बोल ला है कि इसका momentum कहा पहले P था अब कितना हो जाता है अब हो जाता है 3P तो जैसे हमने यहाँ पे किया यह हम दूसी condition इसकी लिख लेते हैं अब हमाँ पास momentum कितना है 3P है कब जब time t is equal to कितना हो गया है capital T हो गया है हमें निकालना क्या है हमें निकालना है value of capital T ठीक तो बच्चों हमें पता है Newton का second law क्या होता है second law Newton का second law होता है कि the rate of change of momentum is proportional to applied external force ठीक फिस proportionality अगर हटाते है ठीक है तो हमाँ पास यह law निकल के आता है कि f is equal to जो हमाँ पास होता है वो क्या आ जाता है dp by dt आ जाता है Newton का second law से force is equal to rate of change of momentum ठीक तो यहां से हमाँ पास क्या आ गया force हमाँ पास दे रखा है कितना है यह है kt दे रखा है ठीक तो यह हमाँ पास एक differential equation बन गए इसे हमें solve करना है dp is equal to क्या आ गया kt और dt ठीक अब हम क्या करते हैं अब हमें इसे integrate कर देते हैं तो integrate करने में हमें पता है बच्चो जब time t is equal to 0 था ठीक तो momentum हमें आ पास कितना था p था ठीक है जब time capital T हो गया तो momentum कितना हो जाता है momentum हो जाता है हमारा 3p हो जाता है तो हमने यहां पर रख लिया इसको हम solve कर लेते हैं तो यह इसका integration पी आएगा यह पी से लेके 3p तक का हमाया पास करना है और यह क्या जाता है kt square by 2 इसमें हमें करना है कहां से 0 से लेके t तक का ठीक तो यह हमाया पास क्या जाएगा 3p minus p is equal to क्या जाएगा k by 2 common और यह हमाया पास आजाएगा t square ठीक तो यह हमाया पास क्या जाएगा यह हमाया पास आजाता है 2p is equal to क्या k by 2 और यह t square ठीक है तो यहां से हमाया पास जो t की value आई वो T की value क्या आ जाती है T की value महाँ पास आ जाती है 2 times root के अंदर में P upon K अब यह option देखते हैं महाँ पास कौन सा है यह option A है ठीक है ना तो इसमें महाँ पास जो correct answer था वो क्या था A था ठीक है तो इस तरहिके से यह भी हमने देखा कि Newton का second law कैसे apply हुआ है कि force applied is equal to किसके equal होता है rate of change of momentum के ठीक है ना तो हमने यह concept यहाँ पे देखा कि यह कैसे इस question के अंदर apply किया गया है ठीक है बच्चो अब हम देखते हैं next question क्या है चलो तो next question हम देखते हैं कि अब इस question में क्या बोल रहा है कि a ball is stone upward with an initial velocity v naught तो हम क्या करेंगे सबसे पहले बने बताया diagram बनाना है ठीक तो diagram हम बनाएंगे सबसे पहले यह हमारा पास क्या आ गई यह ball आ गई ठीक है ना तो यह बोला है उपर फेकी गई कहां से v naught velocity से फेकी गई ठीक अब बोला है from the surface of the earth यह earth के surface से फेकी गई है ठीक है ना हम यहाँ पर लिख लेते हैं earth ठीक है ना earth के surface से फेकी गई है फिर क्या बोलता है the motion of the ball is affected by a drag force equal to m gamma v square ठीक है ना तो बोला drag force लग रहा है इसके उपर मतलब मैं अगर इसको अलग से बनाओ यहाँ पर तो वो like drag force लग रहा है पीछे की ओर कितना लग रहा है m gamma और m gamma और v square यह लग रहा है हमारे पास ठीक है अब इसको क्या बोला where m is the mass of the ball v is its initial instantaneous velocity and gamma is constant v क्या है instantaneous है किसी particular time पर हमारे पास velocity है time taken by the ball to rise to its zenith zenith मतलब top point तक महुशने में उसे कितना time लगेगा हमें यह find out करना है ठीक है बच्चो तो देखते हैं भी इसको हम कैसे करेंगे ठीक तो सबसे पहले हम यहाँ पर क्या करेंगे सबसे पहले हम इसमें देखेंगे कौन कौन से ball के उपर forces लग रहे हैं ठीक है न तो इसके उपर forces कौन कौन से लग रहे हैं एक तो यह force लग रहे है दूसरा एक और force लग रहे है वो कौन सा है वो है इसका weight mg ठीक है तो यह हमारे पास दो forces लग रहे हैं ओके तो ये हमारे पास क्या इस ball के उपर दो force लगे हैं और इसकी initial velocity क्या है initial velocity है हमारे पास कितनी V थी तो हम कोई particular time पर ले ले लें तो suppose करते हैं इसके उपर की उपर की उपर velocity अगर V थी ठीक है न किसी height पे तो इस समय इसके उपर जो drag force लगदा होगा क्या लगदा होगा M gamma V square और नीचे की यह हमाया weight लगदा है कितना mg ठीक है न तो अब हम इसके लिए लिख लेते हैं एक question हमाँ पास net force क्या है F is equal to क्या होता है Newton के second law के according F is equal to है MA ठीक है न तो F is equal to MA हम लिख लेते हैं यहाँ पर देखते हैं net force के ओपर कितना F is equal to हमाँ पास क्या जाता है MA आ जाता है ठीक है न अब total force कितना है नीचे की यह है ठीक है तो यह हमाँ पास कितना आ जाएगा total force आ जाएगा नीचे की ओर हम लिख लेते हैं minus m gamma v square minus mg is equal to क्या जाएगा m और acceleration को हम क्या लिख सकते हैं acceleration हमाई पास आ जाता है dv by dv by dt आ जाता है ठीक है बच्चो तो ये हमाई पास आ जाता है m dv by dt ठीक minus sign क्यों लगाया क्योंकि हमने positive direction ले रखी है किधर v की direction में ठीक है न तो वो हमाई पास क्या आ गया है v की direction है positive है ये इसके force इसके opposite direction में लगाया तो ये क्या जाता है negative आ जाता है ठीक है न तो यहाँ से हमाई पास m से m दोनों side में क्या हो जाएगा cancel out हो जाएगा ठीक तो ये हमाई पास क्या आ गया ये हमाई पास आ जाता है dv by dt is equal to हमाई पास कितना आ गया ये आ जाता है minus gamma v square and minus g ठीक तो यहाँ से अगर हम देखें तो ये हमाई पास क्या जाएगा dv by ये हमाई पास आ जाता है gamma v square plus g is equal to क्या जाएगा ये आ जाएगा minus dt dv by gamma v square plus g ठीक है बच्चों क्या है dv by gamma v square plus g is equal to minus dt ठीक अब हमें क्या करना है इसे integrate करना है तो integrate कैसे करेंगे इसे हमें integrate करना है कहा से कहा तक का time जब t is equal to 0 था तो इसकी velocity initial velocity क्या थी v naught थी ठीक v naught थी और जब हमें क्या निकालना है time उपर तक का पहुँचने का ठीक है तो उसे हम क्या ले लेते हैं suppose करते है capital T ले लेते हैं ठीक है न zenit तक पहुँचने का और उस समय हमापस velocity क्या रही होगी 0 रही होगी क्योंकि top point पे velocity क्या होती है 0 होती है vertical velocity ठीक है न तो यह अब हमें इसका integration find out करना है तो इसका integration क्या जाएगा इसको हम करेंगे तो यह क्या जाएगा यह यहां से आ जाता है minus में T आ जाएगा ठीक तो अब इस integration को देखते हैं कैसे solve करना है तो यहां पे हम next page पे आ जाते हैं अभी T is equal to minus और integration V naught to 0 और dV upon gamma V square plus G ठीक है बच्चो तो यह हमाया पास आ जाता है is equal to क्या जाएगा यहां से minus अब इसका हम integration करना है इसको integrate करने के लिए हम क्या कर लेते हैं gamma को हम बाहर ले लेते हैं और यह हमाया पास आ गया V naught to 0 dV upon यह क्या जाएगा V square plus G by gamma ठीक यह हमाया पास आ गया इसको हम लिख सकते हैं integration V naught to 0 dV upon ओके तो यह हमाया पास आ जाता है और इसका integration क्या होता है बच्चों इसका integration हमें पता है कि 1 by A यह कौन सा form है यह standard form है integration dx upon x square plus a square वाला ठीक तो इसका क्या होता है integration 1 upon A 10 inverse x by A ठीक है तो यह क्या जाएगा यह आगे इसको लिखेंगे is equal to minus 1 upon gamma ठीक है और यह हमाया पास आ जाता है 1 by A तो A की जगरे पे क्या है root के अंदर G upon gamma है ठीक है यह हमाया पास आ जाता है और 10 inverse x x की जगरे पे क्या है V है ठीक है और यह हमाया पास क्या जाएगा root के अंदर G upon gamma ठीक तो यह हमाया पास आ जाएगा और इसके उपर हमें करना है कहां से कहां तक का V naught से लेके 0 तक का integration ठीक तो यह हमाया पास क्या जाएगा यह हमाया पास आ जाता है minus में gamma से gamma एक cancel out हो जाएगा तो यह क्या जाएगा 1 upon root के अंदर gamma G ठीक यह हमाया पास आ गया इसको हम value रखेंगे तो यह हमाया पास पहली value 0 आ जाएगी ठीक है फिर दूसी value हमाया पास आ जाएगी minus में tan inverse V naught ठीक और root के अंदर gamma ठीक है न upon root के अंदर G ठीक इसको आ गये हम solve करेंगे तो यह हमाया पास time t is equal to आ जाता है यह minus minus plus हो जाएगा और यह आ जाता है 1 upon root के अंदर में gamma G और tan inverse यह हमाया पास आ जाता है V naught root के अंदर gamma upon G ठीक तो इस तरह के से आ जाता है time अब हम देखते हैं कि यह हमाया पास कौन सा option था तो इसको देखने के लिए हम अगेन अपनी previous slide में चले जाते हैं तो यह हमाया पास था पहला option 1 upon root के अंदर में gamma G tan inverse root V naught gamma Y G ठीक तो यह हमाया पास आ जाता है first option ठीक तो इस तरह के से हमाया पास यह लग गया ठीक है बच्चो तो इसमें हमने देखा कि कैसे हमने Newton's का second law लगाते हुए अपने इस question को solve किया है ठीक है तो आज के लिए इतना ही यहीं पे फिर आगे हम next video में देखेंगे ठीक है न कि और हम कैसे कैसे Newton's के laws को apply कर सकते हैं questions के अंदर ठीक है न कैसे questions solve कर सकते हैं अगर यह वीडियो बच्चो आपको लोगों पसंद आया है तो share और like करना न भूले और subscribe जरूर करें जिससे कि आपको timely notification मिलते रहें जबी भी वीडियो यह upload की जाती है ओके थैंक यू